Nagaur सीट पर इस बार विधानसभा चुनाव में रोचक मुकाबला देखने को मिलेगा। दरअसल कांग्रेस की पूर्व सांसद ज्योति मिर्धा ने BJP का दामन थाम लिया और BJP ने वहां से यूं कहें कि नागौर से उन्हें उम्मीदवार बनाकर मैदान में उतारा है। और इसके साथ साथ ही हरेंद्र मिर्धा जो कि ज्योति मिर्धा के चाचा हैं, कांग्रेस ने उन्हें मैदान में उतारा है। हालांकि ज्योति मिर्धा का कहना है कि हरेंद्र मिर्धा ने कहा था कि अगर मुझे टिकट मिलेगा तो मैं उनके सामने नहीं लड़ूंगा, लेकिन हरेंद्र मिर्धा ने कहना का, का कहना है कि जब jyoti mirdha ने BJP का दामन थामा तो उनसे बातचीत नहीं करी। हालांकि jyoti mirdha जो है अपने क्षेत्र में पुरजोर तरीके से एक्टिव दिख रही है। अगर हरेंद्र मिर्धा की अगर बात करें, उन्हें ऐन वक्त पर टिकट मिला, अब वो अपने कार्यकर्ताओं के साथ संवाद करने में लगे हैं। लेकिन बात करें बागियों की, jyoti mirdha हालांकि जो बगावत करने वाले नेता हैं, यूँ कहें कि BJP के कद्दावर नेता हैं जिनके टिकट कटे हैं, उनको मनाने में सफल हो पाई है। लेकिन कांग्रेस अभी भी मंथन करने में लगी है, मान मनुवार करने में लगी है। हरेंद्र मिर्धा की अगर बात करें, हबीबुर रहमान जो कि वहाँ के कद्दावर नेता हैं, जो है उनको मनाने की कवायद की जा रही है। इसके साथ साथ ही अगर बात करें हनुमान बेनीवाल की, जब jyoti mirdha ने यूँ कहें कि BJP का दामन थामा था तो हनुमान बेनीवाल ने कहा था अगर वो मैदान में उतरती है तो पूर्व विधानसभा चुनाव से यूँ कहें कि लोकसभा चुनाव में जिस तरह बड़े अंतराल से उन्हें हराया था, इस बार भी बड़े अंतराल से उन्हें हराएंगे। लेकिन jyoti mirdha ने लोकसभा चुनाव का न लड़कर इस बार विधानसभा चुनाव को लेकर मैदान में उतरी है। हालांकि jyoti mirdha अपना दमखम तो दिखाने में लगी है, लेकिन जीत किसी की भी हो मिर्धा परिवार की जीत मानी जाएगी। अलग अलग मंथन किए जा रहे हैं, jyoti mirdha अलग अलग तरीके से जनता का मन टटोलने की कोशिश करने में लगी है। वहीं हरेंद्र मिर्धा जिनको समय कम मिला है, ऐन वक्त पर उनको टिकट मिली, तो ऐसे में वो भी जनता का मन टटोलने की कोशिश करने में लगे हैं। लेकिन हरेंद्र मिर्धा की यूं कहें कि अब स्थिति यूं कहें कि कमज़ोर तो है, लेकिन स्थिति मजबूत करने को लेकर वो लगातार प्रयास करने में लगे हैं। क्योंकि हरेंद्र मिर्धा जो जो कि नागौर से जिनको टिकट मिली है कांग्रेस से, और वहां पर कई ऐसे कद्दावर नेता थे जो कहीं ना कहीं पार्टी से टिकट मांग रहे थे और पार्टी की ओर से उनका टिकट काटने के बाद हरेंद्र मिर्धा को जब टिकट दिया गया तो कहीं ना कहीं जो जो टिकट मांग रहे थे वो दावेदार कांग्रेस के, वो नाखुश होकर मैदान में उतर गए। BJP की तरफ से भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला। जब jyoti mirdha को टिकट मिला तो कहीं ना कहीं जो BJP के कद्दावर नेता थे वो बगावत पर उतर गए, लेकिन BJP ने अपने कद्दावर नेताओं को मना लिया और BJP का साफ तौर पर कहना था कि मतभेद हो सकते हैं, मनभेद नहीं हो सकते। लेकिन कांग्रेस की अगर बात करें, हरेंद्र मिर्धा अभी तक सफल नहीं हो पाए हैं। तो यूँ कहें कि हरेंद्र मिर्धा की राह इतनी आसान नहीं दिख रही है। हरेंद्र मिर्धा अपने स्तर पर कोशिश तो करने में लगे हैं, जो बगावत में उतरे हैं उनको मनाने की कवायद भी की जा रही है। नागौर क्षेत्र की अगर बात करें, अलग अलग गुट बन गए हैं, गुटों के माध्यम से जनता का मन टटोलने की कोशिश की जा रही है। jyoti mirdha हालांकि समर्थन के मामले में, गुट बनाने के मामले में अभी तक आगे चल रही है, अलग अलग टीमें jyoti mirdha की ओर से बना दी गई है, लेकिन हरेंद्र मिर्धा अभी भी अपने कार्यकर्ताओं के साथ संवाद करने में लगे हैं। कार्यकर्ताओं की टोली बनाने की बात तो की जा रही है, लेकिन टोली बनाकर कब जनता का मन टटोलेंगे, क्योंकि अब समय कम बचा है। ऐसे में jyoti mirdha तो जो है प्रचार के मामले में आगे निकल चुकी है, लेकिन harendra mirdha अभी भी पीछे हैं। हालांकि जीत किसकी होती है, जीत किसी की भी हो, लेकिन जीत तो मिर्धा परिवार की ही मानी जाएगी। क्या बागी खेल बिगाड़ पाएंगे? क्योंकि आरएलपी भी पुरजोर तरीके से मैदान में उतरी हुई है, आम आदमी पार्टी भी मैदान में उतरी हुई है, बागी भी मैदान में उतरे हुए हैं। ऐसे में क्या कांग्रेस जीती है या BJP जीती है? अगर कांग्रेस जीती है तो भी मिर्धा परिवार के पास सीट मानी जाएगी, BJP जीतती है तो मिर्धा परिवार के पास जीत मानी जाएगी। लेकिन जीत क्या harendra mirdha की होती है या फिर jyoti mirdha की, ये भी देखने वाली बात होगी। Basant Pandey, TV9 Jaipur.